अभी के टाइम दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आज एक अच्छा खासा आपर सरकीट हमें देखने को मिल रहा है रेसेंटली दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि जेपी पावर का एक इंपोर्टन सपोर्ट है वो है 14 रुपे के लेवल से लेके 15 रुपे की रेंज ये बहुत बड़ा सपोर्ट है क्योंकि हमने ये देखा है कि लाश्ट टाइम जब ये शेर भागने से पहले 24 गया उससे पहले क्या था 24 पे जाने से पहले 15 से 14 की रेंज पर कॉंसोलिडेट किया उसके बाद अभी गिरा है तो भी यहाँ पे क्या कर रहा है कॉंसोलिडेट कर रहा है तो यहाँ से वापिस एक रिवर्सल के संभावना में बहुत ज़्यदा दिख रही है क्योंकि देखे जेपी पावर जो ये गिरा है में रिजन अगर मैं आपको इस स्टॉक के गिरने के बताऊं तो वो कोई बड़े रिजन नहीं है नॉर्मली आपका पहला रिजन है ASM लिस्ट दूसरा रिजन क्या था कि ASM लिस्ट के जाने के बाद अचानक आपका मिड केप और स्माल केप गिरा इस वज़े से यहाँ पे JP Power के उपर भी प्रेसर आया दूसरा दोस्तों यहाँ पे कोई भी बड़ा रिजन हमें देखने को JP Power में नहीं मिल रहा है कुछ नॉर्मली हमें Profit Booking देखने को मिली अगर ASM में नहीं जाता और मिड केप स्माल केप आपका नहीं गिरता क्या भी रहने वाला है, Quarter 4 के Results आने वाले है Results कैसे आएंगे, अगर दोस्तों Result अच्छे आए तो यहाँ से भी Rocket बनते वे नजर आ सकता है, Election आने वाले है तो क्या भी रहना चाहिए हमारा JP Power के उपर JP Associate अगर यहाँ पे मान लो, Bankrupt होता है तो JP Power के उपर क्या आसर पढ़ने वाला है वो इस वीडियो में हम जानने की कुसिस करेंगे 5 Days का अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो 3.5% नॉर्मली रिवर्सल हुआ है 1 मंत में 11% शेयर गिरा है 6 मंत में यहाँ यहाँ पे 50% 60% रिटन दिया है और 1 year के बाद के जाए 170% तक के रिटन यहाँ पे मिले देखें सिरफ JP Power ही नहीं गिरा है बहुत सारे शेयर गिरे अगर आप यहाँ पे Irida शेयर देखें या वो दो बड़ी कंपनी है फिर भी आपका गिरा है 215 हाई लगाया था अच्छा कोई शेयर भाई किया है हाई पे भाई किया हाई पे फस गए तो कोई प्रब्लम नहीं है आपका पैसा रिकवर हो जाएगा तो JP Power में क्या रिकवर हो गए या नहीं होगा जिसने 24 पे भाई किया देखे रिकवर हो जाएगा क्योंकि ये कंपनी अभी के समय अच्छी बन रही है सुजलों की तरह अभी के टाइम दोस्तों यहाँ पे अगर आकड़े देखे जाए श्टॉक आज का ओपन होता है 15 रुपे 50 पैसे वही इसका लो होता है उसके बाद एक अच्छा कासा हाई लगाता है 16 रुपे का एंड वॉल्यूम की बात करूँ तो एक क्रोड बारा लाग का यहाँ पे मैं वॉल्यूम देखने को मिल रहा है वही एक अच्छा कासा टाइट अपर सर्किट लगा आज की दिन और 9,19,000 कॉन्टिटी अभी के टाइम जो है यह कंपनी में क्या हो सकता है इलेक्षन तक का व्यू रखना है एक दो दिन में दोस्तों कुछ भी हो सकता है क्योंकि जेवी पाउर यह है कि 10 दिन पहले लोवर सर्किट में था और अभी अपर सर्किट में है तो एक दो दिन का तो हमें देखना है नहीं कि कल क्या होगा परसो क्या होगा हमें ये देखना है कि election तक इसमें क्या हो सकता है election के बाद इसमें क्या हो सकता है सबसे पहले election तक जो बड़े event आने वाले हैं उसको हमें cover करना है election से पहले इसका बड़ा event आएगा company के quarter 3 के results तो हमें ये देखना है कि company का quarter 3 का result कैसा आएगा अगर result अच्छा आया तो अच्छी तेजी बनेगी और अगर result बुरा आया तो फिर share आपका गिरेगा तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि results कैसा आएगा तो दिखें दोस्तों अभी के समय अगर देखा जाए JP Associate यहाँ पर hydro power में और company call mining में भी है thermal power में भी है तो अब रहल यहाँ पर business देखा जाए तो ठीक है अच्छा कासा company का business है electricity में demand हमें सब बनी रहती है electricity में दोस्तों अभी के समय market cap अगर आप देखेंगे 10,971 करोड का है PE की बात करो 22 का यहाँ पर PE ratio है ROE ROC यहाँ पर 5% है सबसे अच्छी बात देखें JP Power में मुझे यह लग रही है PE इसका high नहीं है PE total settled PE है यहाँ पर इससे भी PE high ज्यादा PE वाली company है लेकिन JP Power का PE अच्छा है एक समय यह भी था आज से एक साल पहले इसका PE था भी नहीं क्यूंकि company loss में थी अभी इसका PE अच्छा कसा है 22 का यहाँ पर PE है next quarter जो last quarter था उस समय company का PE डेट सो था उससे पहले company का PE एक हजार के आसपास था तो दो result अच्छे आये PE गिर गया 22 पे आ गया अगला result अच्छा आया तो PE कम होगा और PE दोस्तों जितना कम होता है किसी share का उतना ही वो share आपका jump करता है उतना ही वो share आपका risk free होता है अभी के time अगर देखा जाए quarterly result अच्छी कासी growth हो रही है sales अच्छी आ रही है अच्छानक sales में jump आया 2190 करोड की sales होई year on year quarter on quarter performance बहुत ही अच्छा रहा जहाँ पे अगर बात की जाए तो year on year sales जो है वो 82% jump किया बहुत ही अच्छा कसा response company ने दिखाया तो अगर quarter 4 में sales अगर इतनी ही आती है तो ये हमारे लिए बड़ी अच्छी बात होगी 2190 करोड की sales है अगर इतनी ही sales यहाँ पे next quarter में आ जाती है तो ये good news मानी जाएगी margin इतने ही रहते है तो good news होगी order income minus से plus में आने की संभावना है अगर ये plus में आती है तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात रहने वाली है interest यहाँ पे main रहेगा अगर interest कम हुआ अगर 90 से भी नीचे चला गया तो अच्छी बात रहने वाली है बहुत ही अच्छी good news रहेगी इससे हमें ये company की मनसा पता चलेगी कि company actually चाती क्या है कि company dead free होना चाती है तो यही है interest यहाँ पे अगर कम हुआ तो बहुत ही अच्छी खबर होगी profit की उमीद है कि 200 क्रोड तक का profit company कर सकती है और अगर ऐसा होता है तो शेरों में रफ्तार एक अच्छी बनेगी जिसे 30 रुपे के levels भी हमें आसानी से दिखेंगे यहाँ पे अगर आप देखेंगे interest तो continue कम होते होते पहले 2700 क्रोड का था अभी 400 क्रोड का ही रह चुका है और अगर total debt free होती है तो यह 400 क्रोड भी company के profit में add होते वे देखने को मिल जाएंगे balance rate में अच्छा का सा इजाफा हुआ है 1381 क्रोड का result था 3800 क्रोड का हो चुका है quarter 4 में जब balance rate अपडेट होगी अच्छा गुजरने की उमीद है और अगर अच्छा गुजरता है तो फिर एक रफ्तार पकड़ेगा election के लिए तो अभी के time chart के अगर देखा जाए तो यहाँ पर अभी के समय RSI बिल्कुल down में आ चुका है और reversal दिया है 50 के उपर RSI जाता है तो एक इस strength बनेगी company में जिससे यह share 18 के उपर भी जाने की कोसिस करेगा हमने यह देखा है जब भी rally आती है एक dip तो आता ही है rally dip फिर एक rally फिर एक dip फिर एक rally फिर एक dip तो यहाँ से अगेन एक rally बन सकती है जोकि 25 से 30 रुपे के target भी दिखा सकती है सारा कुछ depend करता है quarter four के result पे result दोस्तों अगर उमीद से बहतर आते है तो यह बहुत ही अच्छा मौका रहेगा JP power में एक अच्छी growth यहाँ पे JP power में दिख सकती है रही बाद JP associate अगर bankrupt होता है तो क्या होगा JP associate दोस्तों अगर bankrupt होता है तो JP power के जो JP associate के पास JP power के 24% हिसेदरी है तो SMM यहाँ पे bankrupt होता है तो Adani group इसको buy कर सकता है क्योंकि Adani group thermal power का business बढ़ा रहा है तो SMM यहाँ पे JP power उनके under में आएगी इस वज़े से Adani group JP associate को भी buy कर सकता है अगर यहाँ पे Adani group buy करता है तो और भी वड़ी growth JP power में दिखेगी तो अभी के समय target देखा जाए 17-20 रुपे short term में दिख सकते हैं medium term election के बाद यह share 30 रुपे जाने की full संभावना हमें दिख रही है और अपना जो stop loss रहेगा वो normally हम 12 रुपे का SL दक्के चल सकते हैं